आइए दोस्तों, आज दुनिया के एक महान muslim scientist के बारे में बताते हैं। उन्होंने cancer की दवा की खोज की थी। वो इब्ने बैतार के नाम से मशहूर थे। वैसे उनका नाम मोहम्मद जियाउद्दीन अब्दुल्ला बिन अहमद बिन अल बैतार था। वो इस्लामी स्पेन में छठी सदी में पैदा हुए थे। उन्होंने 300 से ज़्यादा ऐसे पौधों का पता लगाया जिससे दवाई बनाई जा सकती है। इसके अलावा उन्होंने पता लगाया कि Hindiba नाम के पौधे में cancer से लड़ने की सलाहियत है।